हेलो एवरिवन जियो कॉंसेप्स नामक इस चैनल पर आप सभी का स्वागत है आज के इस वीडियो में हम भारत की लोकेशनल सैटिंग के बारे में जानने का प्रयास करेंगे अर्थात भारत की अवश्थिति विन्यास को समझने का प्रयास करेंगे भारत के अवश्थिति विन्यास या लोकेशनल सैटिंग को समझने से पहले आईए भारत के बावलिक विसेश्थाओं पर एक नज़र डालते हैं भारत एक विकासिन राष्ट्र होने के साथ साथ भारत विस्व के साथ महादीपों में सबसे बड़े महादीप एसिया में इस्थिद है और दक्षिन एसिया का एक महत्पूं हिस्सा है अगर छेत्रफल की द्रिष्टी से देखें तो भारत विस्व का साथ महाद सबसे बड़ा देश है जिसका छेत्रफल 32,87,263 वर किलोमीटर है जो विस्व के कुल छेत्रफल का 2.42 प्रतिशत है जनसंख्या की द्रिष्टी से विस्व में भारत का दूसरा स्थान है सैयुक्त राष्ट संग अर्थात यूनाइटी नेशन्स के अनुसार वर्स 2020 के मद में भारत की कुल जनसंख्या 1380 करोड 4,385 थी जो विस्व की कुल जनसंख्या का 17.7 प्रतिशत है भारत के उत्री भाग में गगन चुम्बी हिमाच्छादित चोटियों वाला हिमाले परवत इस्थित है तो इसके दक्षण में सिंदू गंगा ब्रहंपुत्र का विस्व प्रिशिद उपजाओ जलोड का मैदान मौजूद है साथ ही साथ इसके दक्षण में दक्षण भारत में प्राचीन भूखन प्राइदीपी पठार अर्थाथ पैनिंसुलर प्लैटू इस्थे थे जो अमूल खनी संपदाओं या मिनरल्स का भंडार है प्राइदीपी पठार के पूर्व और पश्चिम में अर्थाथ इस्ट और वेस्टन पार्ट में संकीन्ड तटिये मैदान इस्थे थे जो प्राकर्तिक और मानव निर्मेत बंदर गाहों वा समुत्री व्यापार के लिए उप्यूक्त थे साथ ही भारत की पश्चमी भाग में थार का मरुष्थल थार डेजर्ट और बंगाल की घारी में अन्दमान निकुवार दीप समु तथा अरव सागर में लक्ष दीप इस्थे थे जो अपने प्राकर्तिक सौंदर्य वा पर्याटन के लिए जग प्रसिद्ध हैं साथ ही साथ अगर हम भारत का अक्षांस ये और देशांती विस्तार देखें तो लगबग 30 डिगरी अक्षांस और देशांतर ये विस्तार के साथ भारत एक विस्तरित छेतरफल वाला देश है यहांपर असंखे सदावाहनी और मौसमी नदियां प्रवाहित होकर यहांकी संस्कृति को पालित और पूशित करती है साथ ही साथ अगर हम यहांकी जलवायु को देखें तो यहांपर बहुत विवित्ता देखने को मिलती है जहां एक ओर गर्म और ठंडे मरुश्थल छेतर पाई जाते हैं जहां पर सुष्क जलवायू पाई जाती है तो दूसरी ओर भारत में उत्तर पूर्वी भाग में नम आदर जलवायू वाला उत्तर पूर्वी भाग मौजूद है तो यहां जलवायू की दृष्टी से भी बहुत अधिक विवित्ताइं देखने को मिलती हैं भारत में विवित्परकार की प्राकर्टिक बनास्पतियां पाई जाती हैं अनेक प्रकार की मिट्टियां विवित्परकार की भाशाएं बोली और वेस्भूसाएं पाई जाती हैं अनेक प्रकार की परंपराएं और रीती रिवाज यहां पर देखने को मिलते हैं जनसंख्या वितरण की दृष्टी से भारत में बहुत अद्यक विवित्या देखने को मिलती है साथ ही इस्थानिय समय में भी बहुत अदिक अंतर देखने को मिलता है भारत में भारत के पूर्वी और पस्चमी हिस्सों में दो घंटे का अंतर पाये जाता है और ऐसा इसलिए है क्योंकि यहां का दिसांत्री विस्तार लगभग, भारत का दिसांत्री विस्तार लगभग 30 डिग्री का है। इसे उप महादीब की संग्या भी दी जाती है। जिनके आधार पर भारत में एक्ता जो भारत को एक्ता की सुत्र में बानते हैं। हिमाले परवत की इस्थिती, नमबर दो उष्न मानसुनी जलवाईू, भारती सांस्कृतिक दिराशत, अंतर राज्य प्रवास और राजनी तिक एक रूपता। ये कुछ आस्पेक्ट्स हैं या कुछ पक्ष हैं जिनके आधार पर भारत में एक रूपता जलगती है। तो इन पक्षों को हम विस्तार से एक अलग वीडियो में चर्चा करेंगे। तो आईए चलते हैं भारत की इस्थिती और विस्तार की ओर। भारत की इस्थिती वा विस्तार को जानने का प्रियास करते हैं। भारत की जो इस्थिति है वो प्रित्वी के उत्री वा पूर्वी गोलार्ड में है आईए समझते हैं उत्री और पूर्वी गोलार्ड से हमारा क्या तातपर है यहां वेश्व का मांचित्र दिखाया गया है जिसमें भारत को लाल रंग से दर्शाया गया है इस मांचित पर नेली रेखा के द्वारा भूमद रेखा को दर्शाये गया है भूमद रेखा एक काल्पनिक रेखा है जो जीरो डिग्री अक्षांस पर खींची जाती है यह प्रिथवी को दो बरावर भागों में बाटती है उपरी भाग उत्री गोलार्द की नाम से जाना जाता है और दक्षनी भाग दक्षनी गोलार्द की नाम से जाना जाता है तो यहां हम देख पा रहे हैं कि भारत की इस्तिती उत्री गोलार्द में है इसी प्रकार 0-degree देशांतर रेखा को लाल रंग की रेखा के माद्यम से दिखाया गया है यह लाल रंग की जो रेखा है यह पूरी पृत्वी को पूर्वी और पस्चमी गोलार्द में विभाजित करते है जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है अब इन दोनों रेखाओं के द्वारा संपूर्ण पृत्वी को चार भागों में विभाजित किया गया है जो इस प्रकार है उत्तर पस्चमी भाग, उत्तर पूर्वी भाग, दक्षिन पस्चमी भाग, दक्षिन पूर्वी भाग यहां आप देख पा रहे हैं कि भारत की जो इस्थिति है वो उत्तर पूर्वी भाग में इस्थित है अर्थाथ भारत जो है वो उत्तरी गोलार्द और पूर्वी गोलार्द में इस्थित है तो इसे हम सहियोक्त रूप से कहेंगी कि भारत की इस्थिती उत्तर पूर्वी गोलार्द में है भारत की इस्थिती निम्न अक्षांसों वदेशांतरों के बीच है भारत आठ डिग्री चार मिनिट उत्रिद अक्षांस से लेकर 37 डिग्री 6 मिनिट उत्रिद अक्षांस के बीच इस्थित है जैसा कि आप मांचितर पर देख पा रहे हैं ठीक इसी वरकार भारत 68 डिग्री 7 मिनिट पूर्वी देशांतर से 97 डिग्री 25 मिनिट पूर्वी देशांतर के बीच इस्थित है जैसा कि मांचित्र पर दर्शाया गया है भारत का अक्षांसिय वदेशंत्री विस्तार लगबग 30 डिगरी का है उत्तर दक्षन दिशा में इसका विस्तार 3214 किलो मीटर है जैसा कि आपको मांचित्र पर दिखाया जा रहा है साथ ही कच से अरनाचल पर देश तक पस्चिम से पूरव दिशा में इसका विस्तार 333 किलो मीटर है जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाया गया है 82 डिगरी 30 मिनट पूरवी देशंतर भारत का केंद्री देशंतर है अर्थात यह संपूर्ण भारत को दो बरावर भागों में माटता है यहां से संपूर्ण भारत के लिए मानक समय की गणना की जाती है यह रेखा मांचित्र पर दर्शाई गई है नीले रंग के द्वारा जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं यह भारत के लगबग 30 डिगरी का देशंतरिय विस्तार है तो यह संपूर्ण भारत को देशंतरिय तोर पर दो बरावर भागों में बाटता है साड़े तेश डिगरी उत्री अक्षांस अर्थात करक रेखा यह ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भारत के आठ राजियों से होकर गुजरती है और यह भारत को लगबग 2 बरावर भागों में बाटती है लेकिन उत्री भाग चोड़ा होने के कारण इसका छेत्री भाग इसका छेत्रफर दक्षनी भाग की तुल्ला में लगबग 2 गुना है जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाया गया है करक रेखा गुजरात, राजिस्थान, मद्द परदेश, चतिसगर, जहारखंड, पस्चिम बंगाल, पुरा, मिजोरम इन आठ राजियों से होकर गुजरती है भारत की सीमाओं से ताथ पर भारत के अंतराष्टे सीमाओं से है भारत के अंतराष्टे सीमाओं दो प्रकार की है पहला भारत की इस्थलिये अंतराष्टे सीमा और दूसरा भारत की जलिये अंतराष्टे सीमा तो पहले हम भारत की इस्थलिय अंतराष्टी सीमा पर चर्चा करेंगे भारत की इस्थलिय अंतराष्टी सीमा 15200 किलो मीटर की है और भारत अपने अंतराश्टिय स्थलिय सीमा पाकिस्तान अफगानिस्तान ताजिकिस्तान चीन नेपल भूतान म्यानमार बंगला देश के साथ साजा करता है और हमारे पड़ोषी देशों में इन देशों के तरिक्त मियानमार, स्रीलंका और मालल्देव भी शामिल है भारत दक्षण एशिया का एक महतपूर्ण हिस्सा है और दक्षण एशिया में महतपूर्ण भूमिका अदा करता है दक्षिन एशिया एक प्रादेशिक एकाई है जो आठ देसों से मिलकर बनी है इसमें भारत वह उसके पडोसी देश सामिल है इन देसों ने मिलकर दक्षेश अर्थात South Asian Association for Regional Corporation जिसको हम शौट में शार्क कहते हैं के नाम से एक संगठन एक छेत्री सायों के लिए बनाया है जि हम भारत की अंतराश्टिय सीमाओं की बात करते हैं तो इसमें त्रिकून का सीर्श विंदू भी मैत्पूर्ण इस्थान रखता है भारत के उत्तर में इस्थित यह स्थान वह स्थान है जहां पर एशिया के पांच प्रमुख देश हैं जैसे भारत चेन अफगानिस्तान प उत्तर पूर्व त्रिशंदी भी अंतराश्टिय सीमा में महत्पूर्ण भूम का निवाती है महत्पूर्ण है इसका महत्व इस प्रकार से है भारत के सुदूर उत्तर पूर्व में यह भाग इस्थित है और यह उत्तर पूर्व त्रिशंदी वह स्थान है जहां पर भारत चीन और म्यानमार की सीमाएं आपस में आकर मिलती है मांचितर पर इसको दर्शाया भी गया है जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं जब हम भारत के अंतराश्टी सीमाओं की बात करते हैं तो इसमें कुछ सब्ध महत्पूर्ण हैं जिनका हम यहाँ पर वर्णन करेंगे सबसे पहला है रैड क्लिफ सीमा यह रेखा रैड क्लिफ महुदय के दौरा बिटिस भारत के पंजाव बंगाल प्रांतों का विभाजन भारत पाकिस्तान के बीच करने के लिए सन 1947 में खेंचे गई थी यह रेखा भारत पाकिस्तान के बीच अंतराश्टी सीमा का निधारन करती है लेकिन यह सीमा हमेशा से ही विवादक इस्पद रही है जिसके कारण युद भी होते रहते हैं मांचित्र पर इसको दर्शाया गया है जैसे कि आप देख पा रहे हैं दूसरी महत्पूर्ण रेखा है मैक मोहन रेखा जिसका निधारन सर हैंडरी मैक मोहन के द्वारा किया गया था और यह रेखा 1914 में खीच गई थी यह रेखा भूटान के पूरू में अर्वनाचल प्रदेश को चीन से अलग करती है मांचित्र पर इसको दर्शाया गया है मैक मोहन देखा भूटान के पूरू में इस्तित है जिसको मांचित पर हरे रंग के द्वारा दिखाया गया है अगला मैत्पूर्ण सब्द है पामीर ग्रंथी यह मदेशिया के केंद्रिय भाग में एक उचा उठा हुआ पठार है जहां से चारो और परवत्स रंखलाएं निकलती हैं और या विकिरनेत होती हैं फैलती हैं यह अत्यदिक उचाई पर इस्तित होने के करण इस पठार को संसार की छट के नाम से जाना जाता है मांचित्र पर इसके इस्तिती भारत के उत्तरी भाग में इस्तित है जैसा कि आपको मांचित्र में दर्शाय गया है जब हम भारत की अंतराष्टे सीमाओं की बात करते हैं तो इस्थलिय सीमाओं के साथ साथ भारत की जलिये अंतराष्टे सीमा की भी मैतपूर्ण भूमिका है जब हम मुख भूमी की बात करते हैं तो मुख भूमी की जो तट्रेखा है वो एक सट सो किलो मीटर है और जब मुख भूमी के साथ साथ भारत के जो दीप समू हैं उनकी भी तट्रेखा को सामिल कर दिया जाए तो भारत की तट्रेखा की कुल लंबाई पिचतर सो सत्रा किलो म हो जाती है भारत के कुल 28 राज्य हैं और 8 केंदर साशित प्रदेश हैं जब हम भारत की अंतराष्टी जली सीमा की बात करते हैं तो इसमें एक महत्पून सब्ध है पाक जल्डमरू इसको भी समझ लेना आवर्शक है यह भारत के दनुशकोडी और स्री लंका के तलाई मनार क के बीच में एक उतला समुद्री छेतर है जो स्री लंका को भारत की मुख्य भूमी से अलग करता है इसका विस्तार लगबग 32 किलो मीटर का है और मांचित्र पर इसकी स्थिति को भी दर्शाया गया है पाक जल्डमरू भारत और स्री लंका के बीच एक उतला समुद्री छे रहे जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं